Pets का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Pets जो है वो पेट का प्लूरल होता है, यानी कि एक से ज़्यादा पेट को हम Pets कहते हैं। और पेट का अर्थ होता है दौरा, रोष, झुंझलाहट, चिड़चिड़ाहट, क्रोधावेश, यानी कि जो झुंझलाहट या चिड़चिड़ाहट होती है तो उसको भी हम पेट कहते हैं। इसके अलावा कोई प्रेम पात्र या प्रिय व्यक्ति होता है तो उसको भी पेट कहा जाता है। इसके अलावा किसी पालतू पशु को भी पेट कहा जाता है और एक से ज़्यादा को हम Pets कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि पालतू जानवरों के रूप में उसके पास दो बिल्लियां हैं तो आप कहेंगे she has two cats as pets, she has two cats as pets. या अगर आप ये कहना चाहें कि ये जानवर पालतू जानवरों के रूप में काफ़ी लोकप्रिय हैं तो आप कहेंगे these animals are quite popular as pets, these animals are quite popular as pets. या अगर आप ये कहना चाहें कि वह अपने पालतू जानवरों से बेहद प्यार करती थी तो आप कहेंगे she was inordinately fond of her pets.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।